नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों, हमने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि काल सर्प दोष क्या है, क्या है उनके प्रभाव, और अगर किसी व्यक्ति को ये दोष होता है तो उसके जीवन में क्या-क्या समस्याएं आ सकती हैं, इनको दूर करने का उपाय भी हमने आपको बताया था। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन पर इसका लिंक है, वो वीडियो ज़रूर देखें। तो दोस्तों, सावन महीने की नाग पंचमी आने वाली है और शिव जी के अलावा इस दोष को कौन दूर कर सकता है? भगवान शंकर, जिन्होंने जगत के कल्याण के लिए कालकूट विष को अपने गले में धारण किया हुआ है, उनके अतिरिक्त काल सर्प आदि ग्रह दोषों का जो निवारण है वो कौन कर सकता है? इसलिए जिस किसी को भी इस योग से कष्ट या पीड़ा मिल रही है वो महाकाल रुद्र की आराधना करे। ऐसा करने से काल सर्प दोष खुद ही खत्म हो जाता है। इसलिए सावन महीने की नाग पंचमी पर ये पूजन अगर आप करेंगे तो काल सर्प दोष शांति का के लिए ये बहुत ही सही समय है। और इस सटीक उपाय से जो व्यक्ति काल सर्प दोष से पीड़ित है उसको लाभ मिलेगा। अगर आपने भी पहले काल सर्प दोष की शांति करवा ली है तो भी इस नाग पंचमी पर ये उपाय ज़रूर करें। आपके लिए बहुत सा सरल और आसान उपाय है। इसको करने से आपकी जो कालसर्प दोष की वजह से समस्याएं, किसी भी तरीके का कालसर्प दोष आपकी कुंडली में बन रहा है तो वो आपको लाभ जरूर मिलेगा, शांति ज़रूर मिलेगी। क्या करें इसके लिए? नाग पंचमी की सुबह प्रातः काल शिव मंदिर में जाकर शिवलिंग को दूध का स्नान कराएं। नाग और मोर की आकृति को शिवलिंग पर चढ़ाएं और फूलों की माला अर्पित करें। साथ ही एक धतूरा भी जरूर चढ़ाएं। अगर आप ऐसा करते हैं तो दोस्तों, ये कोई कारण नहीं कि आपकी कुंडली में जो काल सर्प दोष बना है, जिसकी वजह से आप परेशान हैं, वो दूर हो। तो ऐसी ही उपयोगी जानकारी देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। मिलेंगे अगली नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक हर हर महादेव।